नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए फिजिक्स के 100 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। ये 1000 वन लाइनर का पार्ट 8 है। वीडियो को अंत तक देखकर सारे क्वेश्चंस लर्न कर लीजिएगा। ये वही क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में फिजिक्स के नाम पर बहुत पूछे जाते हैं। सीधे सीधे एग्जाम में बनेंगे, आपका टाइम बचेगा। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी ये क्वेश्चन शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, कार्य का मात्रक क्या होता है? तो कार्य का मात्रक जूल होता है। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। क्यूरी किसकी इकाई है? तो क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई है। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से द्रव्यमान प्राप्त होता है। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो न्यूटन की गति के तीसरे नियम के कारण जल में तैरना संभव है। रॉकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर रॉकेट की कार्यप्रणाली आधारित होती है। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण क्या है? तो अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो विश्राम के जड़त्व के कारण अश्वारोही के गिरने की आशंका बढ़ जाती है। कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? तो कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें गति का पहला नियम लागू होता है। समुद्र में तैर रहे आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? तो समुद्र में तैर रहे आइसबर्ग का एक बटे दस भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है। प्रकाश वोल्टेज सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के लिए किसका उत्पादन होता है? तो प्रकाश वोल्टेज सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा को प्रकाशीय ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। स्वचालित वाहनों में द्रवचलित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम का सीधा अनुप्रयोग है? तो स्वचालित वाहनों में द्रवचलित ब्रेकों का सीधा अनुप्रयोग पास्कल के नियम के सिद्धांत पर होता है। जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है? तो जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से अपकेंद्रीय बल के कारण क्रीम अलग हो जाती है। जेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? तो जेट इंजन रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी सतह से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। गुरुत्वीय प्रकाश पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक बटे छह भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है। वर्षा की बूंदों का आकार गोलाकार किस कारण से हो जाता है? तो वर्षा की बूंदों का आकार गोलाकार पृष्ठ तनाव के कारण हो जाता है। कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर क्यों नाचते हैं? तो कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर पृष्ठ तनाव के कारण नाचते हैं। पानी में लोहे की सुई डुबाई जाती है, लेकिन पानी में लोहे की सुई जो है वो डूब जाती है, लेकिन जहाज तैरता रहता है। ये किस सिद्धांत के कारण हो पाता है? तो आर्किमिडीज के सिद्धांत के कारण ये संभव हो पाता है।
आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? तो आर्किमिडीज का नियम प्लवन अर्थात तैरने से संबंधित है। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन न्यूटन ने किया था। कौन सा एक केजी द्रव्यमान के पिंड पर कार्यशील पृथ्वी के गुरुत्वीय बल का सही मान है? तो एक केजी जो है 9.8 न्यूटन के बराबर होता है। एक हार्स पावर कितने वॉट के बराबर होता है? तो एक हार्स पावर 746 वॉट के बराबर होता है। लोहे की सुई पानी की किस सत-, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? तो लोहे की सुई पानी की सतह पर पृष्ठ तनाव के कारण तैरती है। एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकें कि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सके? तो अगर आप किसी गेंद को आगे की ओर क्षैतिज गति में दूर तक फेंकना चाहते हैं तो उसको 45 डिग्री के एंगल पर फेंकना चाहिए। किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? तो ब्रह्मगुप्त ने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं। क्रिकेट की गेंद किस कोण से मारे जाने चाहिए ताकि वह अधिकतम दूरी तय कर सके? तो 36 से 45 डिग्री का एंगल जो है गेंद को ज्यादा दूरी तक ले जाने में सक्षम होगा। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया? तो ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण रमफोर्ड ने दिया। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? तो डेवी नाम के वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया। वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? तो वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान बॉयलर के अंदर के उच्च दाब के कारण उच्च हो सकता है। ताप युग्म तापमापी थर्मोकपल थर्मोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो थर्मोकपल थर्मोमीटर जो है सीबेक के प्रभाव पर आधारित है। पूर्ण विकिरण उत्तापमापी टोटल रेडिएशन पायरोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित होता है? तो पूर्ण विकिरण उत्तापमापी स्टीफन के नियम पर आधारित है। दूर की वस्तु जैसे सूर्य आदि का ताप किस तापमापी से मापा जाता है? तो दूर की वस्तु सूर्य आदि का तापमान पूर्ण विकिरण उत्तापमापी से मापते हैं। कितना ताप होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान में एक समान होता है? तो माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर जो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापी में एक समान होता है। सेल्सियस पैमाने का जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल में कितने डिग्री के बराबर होता है? तो बत्तीस डिग्री जो है जीरो डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर सेल्सियस होता है। मानव शरीर का जो तापमान है nine point eight, nine point eight point six जो आपका फेरोमीटर होता है सेल्सियस में कितना होता है? तो फ़ारेनहाइट में nine point ninety eight point six होता है और सेल्सियस में 37 डिग्री सेल्सियस होता है। अति लघु समय अंतराल को सही सही मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो अति लघु समय अंतराल को सही सही मापने के लिए परमाणु घड़ी का प्रयोग करते हैं। एक मनुष्य का तापक्रम 60 डिग्री सेल्सियस है, उसका तापक्रम फ़ारेनहाइट में क्या होगा? तो एक मनुष्य का तापक्रम 60 डिग्री सेल्सियस है, उसका तापक्रम फ़ारेनहाइट में 140 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा।
पानी का घनत्व किस तापमान पर अधिक होता है? तो 4 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। साइकिल साइकिल के ट्यूब अधिकांशतः गर्मियों में क्यों फट जाते हैं? तो गर्मी के कारण अंदर की हवा का टेम्परेचर बढ़ जाता है, ट्यूब फूल जाता है, इस कारण से गर्मी में ट्यूब फट जाते हैं। किसी झील की सतह का पानी बस जमने ही वाला है, झील के अधः स्थल पर जल का तापमान क्या होगा? तो किसी झील का सतह का पानी बस जमने ही वाला है, झील के अंदर जो तापमान होता है वो 4 डिग्री सेल्सियस कांस्टेंट रहता है। ऊष्मा के संचरण की किस विधि में पदार्थ के एक अणु एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्वयं नहीं जाते हैं? तो ऊष्मा के संचरण की चालन विधि में एक अणु एक स्थान से स्वयं दूसरे स्थान तक नहीं जाते हैं। द्रवों और गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि के द्वारा होता है? तो द्रवों और गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन विधि के द्वारा होता है। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है? तो सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर विकिरण के संचार के माध्यम से आती है। ऊष्मा के स्थानांतरण की किस विधि में माध्यम आवश्यक नहीं है? ऊष्मा के स्थानांतरण की विकिरण विधि में माध्यम आवश्यक नहीं है। ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते हैं कौन सी है? तो ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते हैं विकिरण कहलाती है। आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? तो आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण संवहन कहलाता है। सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? तो सूर्य विकिरण का अवरक्त किरण भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है। धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन कौन सा सबसे उचित है? तो धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन ऊपर सफेद और नीचे काला सबसे उचित है। किस विधि में ऊष्मा के स्थानांतरण को न्यूनतम करने के लिए थर्मस फ्लास्क की दीवारों पर कलई की जाती है? तो विकिरण में ऊष्मा स्थानांतरण को न्यूनतम करने के लिए थर्मस फ्लास्क की दीवारों पर कलई की जाती है। किसमें सर्वोच्च विशिष्टतम ऊष्मा का मान होता है? तो जल की विशिष्ट ऊष्मा जो है सर्वोच्च होती है। शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक जो है घट जाता है। अपद्रव्यों को मिलाने से गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अपद्रव्यों को मिलाने से गलनांक जो है घट जाता है। चावल को पकाने में कहाँ अधिक समय लगेगा? तो जितनी ज़्यादा ऊंचाई होगी चावल पकने में उतना ज़्यादा समय होगा। माउंट एवरेस्ट पर सबसे ज़्यादा समय लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व भाप में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व भाप में बदलने की प्रक्रिया वाष्पीकरण कहलाती है। आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मागतिकी के किस नियम से मिलती है? तो आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से मिलती है। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम ऊर्जा संरक्षण की पुष्टि करता है। किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दोगुना होता है? तो 160 डिग्री फ़ारेनहाइट पर सेंटीग्रेड तापक्रम फ़ारेनहाइट तापक्रम का दोगुना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा किस पर निर्भर करती है? तो पिंड के द्रव्यमान पर किसी वस्तु की विशिष्ट ऊष्मा निर्भर करती है। सेल्सियस में माप का कौन सा तापक्रम 300 डिग्री केल्विन के बराबर होता है? तो सेल्सियस में 27 डिग्री सेल्सियस 300 डिग्री केल्विन के बराबर होता है।
ब्लैक बॉडी किसके विकिरण को अवशोषित करती है? तो ब्लैक बॉडी केवल उच्च तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करती है। शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम किस प्रकार का होने पर जो है ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? तो शीत ऋतु के मौसम में साफ मौसम जो है ज़्यादा ठंड उत्पन्न करता है, ज़्यादा ठंड का अनुभव होता है। मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? तो मिट्टी के घड़े में वाष्पीकरण की क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है। पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया? तो पराश्रव्य तरंगों को गॉल्टन ने सबसे पहले सीटी बजाकर उत्पन्न किया। ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? तो ध्वनि का तारत्व जो है आवृत्ति पर निर्भर करता है। विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका प्रयोग किया जाता है? तो विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में पराश्रव्य तरंग का प्रयोग होता है। मनुष्य में ध्वनि की कंपन की अनुभूति किस आवृत्ति सीमा तक हो पाती है, मतलब सुन सकते हैं? तो 20 से 20,000 हर्ट्ज तक की ध्वनि मनुष्य सुन सकता है, जिसे श्रव्य तरंग कहा जाता है। लगभग 20 डिग्री सेल्सियस की अगर बात करें तो लगभग 20 डिग्री सेल्सियस में किस तापमान में, किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होगी? तो ध्वनि की गति अधिकतम ठोस में होती है और लोहा यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। ध्वनि के किस लक्षण के कारण कोई ध्वनि मोटी या पतली होती है? तो ध्वनि के तारत्व के कारण कोई ध्वनि मोटी या पतली होती है। किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण होता है? तो हवाई जहाज की उड़ान के कारण ध्वनि प्रदूषण सबसे ज्यादा होता है। कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है? तो ध्रुवण की घटना जो है प्रकाश और ध्वनि दोनों में ही घटित नहीं होती है। ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? तो ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में एक बटा दस सेकंड तक रहता है। ध्वनि तरंगें किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं? तो ध्वनि तरंगें परावर्तन के कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं। एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से कितनी दूर खड़ा रहना चाहिए? तो एक व्यक्ति को प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तक तल से छप्पन फीट खड़ा रहना चाहिए दूर। स्टेथोस्कोप ध्वनि के किस सिद्धांत पर काम करता है? तो स्टेथोस्कोप ध्वनि के परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। पा, पास आती रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो पास आती रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ये डॉपलर प्रभाव के कारण हो पाता है। किस एक प्रकार की तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में करते हैं? तो अवरक्त तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है। एक जेट वायुयान दो मैक के वेग से हवा में उड़ रहा है, जब ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड है तो वायुयान की चाल कितनी होगी? तो वायुयान की चाल छह सौ चौंसठ मीटर प्रति सेकंड होगी। लगभग 20 डिग्री टेम्परेचर पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होगी? तो लोहे में ध्वनि की गति अधिकतम होगी। एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग किया जाता है तो उस जैव पद्धति का नाम है सोनोग्राफी। कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती हैं? तो ध्वनि तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती हैं। वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान और ऋजुलेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है?
तो वह जो उपकरण है जो ध्वनि तरंगों की पहचान और ऋजुलेखन के लिए प्रयोग करते हैं उसका नाम है सोनार। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइगेंस के द्वारा प्रस्तावित किया गया। किस घटना के आधार पर प्रकाश तरंगों का अनुप्रस्थ होने की पुष्टि होती है? तो ध्रुवण की घटना के आधार पर प्रकाश तरंगों की अनुप्रस्थ होने की पुष्टि होती है। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? तो प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज मैक्सवेल ने की। किसने सर्वप्रथम यह दिखलाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन होता है? तो ग्रेमाल्डी ने सबसे पहले यह दिखलाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन होता है। कौन सी घटना प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है? तो ध्रुवण की घटना प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है। कौन सा सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है? तो व्यतिकरण का सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है। चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? तो एक दशमलव तीन सेकंड लगता है चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में। सूर्य की रोशनी को पृथ्वी में आने में कितना समय लगता है? तो सूर्य की रोशनी आठ मिनट सोलह दशमलव छह सेकंड में पृथ्वी तक पहुंच जाती है। वायु में प्रकाश की गति कितनी होती है? तो वायु में प्रकाश की गति तीन गुणे दस के ऊपर आठ की घात मीटर प्रति सेकंड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग हमें दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का भाग किरीट, जिसे कोरोना के नाम से भी जानते हैं, दिखाई देता है। पानी से भरे किसी बर्तन में पड़ा एक सिक्का किस कारण से थोड़ा उठा हुआ प्रतीत होता है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण पानी के बर्तन में पड़ा एक सिक्का थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है। पानी में डुबोई हुई छड़ी किस समवर्ती के कारण मुड़ी हुई दिखाई देती है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण पानी में डूबी हुई छड़ी मुड़ी हुई दिखाई देती है। किसके कारण आकाश नीला दिखाई देता है? तो प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आसमान में लाल रंग किसके कारण होता है? तो प्रकीर्णन के कारण ही सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आसमान में रंग नीला होता है। इंद्रधनुष में किस रंग का वर्ण विक्षेपण सबसे अधिक होता है? तो बैंगनी रंग का वर्ण विक्षेपण इंद्रधनुष में सबसे अधिक होता है। सूखा बालू चमकीला, गीला बालू धुतिहीन दिखाई देता है, तो ये परावर्तन की घटना के कारण होता है। पेरिस्कोप बनाने में कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं? तो पेरिस्कोप बनाने में समतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है? तो साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण की घटना का परिणाम है। इसके आगे की सीरीज आपके लिए नेक्स्ट स्लाइड में कराई जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। चैनल पर रोज सुबह ग्यारह बजे से साइंस की लाइव क्लास होती है, तो आप साइंस की लाइव क्लास में भी आ सकते हैं। आप अपने दोस्तों को वीडियो की लिंक जरूर शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करके कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना सीखा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।